खुलूंखा, चिबाई, मेरे सब प्यारे तीप्रासा लोगों को मैं आज फेस्बुक लाइव में आ रहा हूँ आप लोगों को कुछ बात बतानी के लिए सबसे पहले मैं अपने तीप्रासा लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ आप मेरे साथ fight कर रहे हो, आप मेरे साथ struggle कर रहे हो, आपने struggle किया है आज women's day भी है, मैं अपने सब मा को, अपने बहनों को, मेरे बुमा को जो मेरा असली power है, जो मेरा असली शक्ती है मैं आपको अपने दिल से ये बात बोलना चाहता हूँ कि आज अगर हमारा शक्ती कुछ भी है, तो वो आप से है आपने हमारे लिए बहुत संखर्ष किया है और आपने मुझे प्यार दिया है, आपने मुझे इज़त दी है और जब मैं कमजोर था, तो आपने अपना हाथ मेरे सर के उपर रखके आपने अपने बुबागरा को राजा बन के नहीं, अपना बेटा समझ के अपना बड़ा भाई या छोटा भाई समझ के आपने मुझे जो प्यार और जो शक्ती दिया है वो बहुत कम लोग समझते हैं, उसका मतलब क्या है पिछले दो दिन से मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया में बहुत लोग जो मुझे पसंद करते हैं, लेकिन थोड़ा कन्फूजन है उनको लगता है कि हम BGP के सांग, हम BGP के सांग जोइन हो चुके हैं हमने कॉंप्रमाइज कर दिया है, हमने अपना जो आइडियोलजी है उसको कॉंप्रमाइज किया है वो फेस्बुक में लिख रहे हैं, मुझे मेसेज भी कर रहे हैं बहुत लोग बोल रहे हैं कि बुबागरा हम आपके उपर विश्वास करते हैं लेकिन बहुत लीडर्स हैं, जो तीपरा मौथा में हैं, उनके उपर विश्वास नहीं करते हैं ठीक है, मैं समझता हूँ, आपका emotion मैं समझता हूँ मेरा duty भी बनता है कि आपको समझाओ, कि मैंने ये क्या है, क्यों किया है सबसे पहले, एक बात clear है, कि मैंने हमेशा कहा था, कि जब तक writing में मुझे कोई आसवाशन नहीं मिलेगा मैं किसी के साथ alliance नहीं करूँगा, मैंने Congress से बात किया, मैंने CPM से बात किया, मैंने BGP से बात किया election के पहले, ना BGP, ना Congress, ना CPM ने हमें guarantee में कुछ लिखके देने के लिए बात किया BGP ने एक draft दिखाया, लेकिन मैं उसमें राजी नहीं था, हम लोग राजी नहीं थे election के बाद भी मैंने Congress से बात किया, मैंने उनको भी कहा, लेकिन उनका अपना reason होगा, लेकिन उन्होंने बात नहीं माना लेकिन, जब मैं hunger strike में गया, जब हमने pressure किया, तब finally, जो लोग मेरा मजा को रा रहे थे कि मिश्रा नहीं आएगा, नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, क्या है ये आपका demand, क्या है ये constitution solution, आज government of India के home minister ने खुद TV के सामने स्विकार किया, कि तुरुपुरा में, तुरुपुरा का history एक चीज है और तुरुपुरा में गलती हुई है, government of India से गलती हुई है, ये government of India Congress का हो, या BGP का हो, या जनता दल का हो, या किसी का भी हो, government of India का home minister अगर स्विकार करता है कि तुरुपुरा में अन्याए हुआ हुआ हमारे तिप्रासा के साथ, तो ये एक बड़ा acceptance है कि गलती हुई है और आने वाले दिन में वो गलती को सुधाना चाहते है, अब ये agreement जो हुआ है, ये agreement में state government, central government और हम है, हमें pressure रखना है, हम pressure कैसा रखेंगे, pressure हम इसी लिए ऐसे एक तरीके से रख सकते हैं कि state में अपना दो लोग जाएंगे और cabinet में pressure रखेंगे कि जो भी हमारा EDC का funding है, जो भी हमारा लोगों का demand है, उसको आप timely clear कीजिए, आपने देखा, 110 post के लिए 27,000 लोगों ने apply किया, मैं EDC में computerization करना चाहता हूँ, पैसा नहीं मिलता है, मैं teachers को, English speaking teachers को नौकरी देना चाहता हूँ, हमारे इतने youth unemployed हैं, जो English teaching कर सकते हैं, पैसा नहीं दिया जाता है, हम जो भी projects भेजते हैं, पास नहीं होता है, अब हमारा दो cabinet ministers, दो ministers हमारे cabinet के अंदर रहेंगे, अब ये pressure दालेंगे कि हमारा police bill, जिसके लिए funding चाहिए, village police के लिए, वो clear हो, हमारा custom records होदा का, हमारा चंताई का, हमारा समाज का, चुबलाई बुथो का, जो भी हमारा custom उसका पैसा time लिए आए, अब EDC में, अगर पैसा भेजना है, तो हमारे दो लोग है अंदर, और मैंने विकाश और सुकला को भी कहा, कि पहले आप party को छोड़िये, और जाती के बारे एक होकर हमारी minister के साथ मिलके, funds, टैमली भीजिये, हमारे लोगों को help होगा, इसके लिए मैंने दो लोगों को cabinet में भीजा, प्रेशर दालने के लिए, लोग सभा में हम चूज करेंगे candidate कौन जाएगा, symbol national election में मतलब नहीं होता, pineapple हो या कुछ और हो, candidate मैं चुनूँगा, क्यूंकि मैं जानता हूँ, कि अगर गलत लोग दिल्ली गए, तो वही मजा कुड़ाएंगे हमारा, वही हमें खतम करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इनको दिल्ली जाने के बाद, इनका आवाज बदल जाता है, तो मैंने सोचा है, कि जिसको हम लोग चुनेंगे, वो जाएगा दिल्ली, और हमारे बारे बात करेगा, और हमारा ओपोजिशन नहीं करेगा, मैं परवा नहीं करता हूं कि सिंबल क्या हो, असली आदनी, राइट मैन हास टो गो, और राइट परसन हास टो टो टेली, और मेरा रोल, मैं ना गवर्मेंट में बैठूंगा, ना मैं कैबिनिट में बैठूंगा, ना मैं दिल्ली जानता है, कमीटी में मुझे वैसे लोग चाहिए, जो इतिहास टृप्रा का जानता है, जो लैंग्विज के बारे जानता है, पॉलिटिशन कम और इंटिलेक्शल जादा चाहिए, क्योंकि जो छे महने में हमको निकालना है, वो हमको सोच समझ के और यहां से, यहां से पना है, आज अगर मैं अकेला भूख हर्ताल नहीं करता तो गर्मेंट यहां तक भी नहीं आता है, तो मैं दिमाग से फाइट करूँगा, आपका सपोर्ट तो चाहिए, लेकिन आपका प्यार, आपका आशिरवाद भी चाहिए, कोई कह रहा था कि B टीम और बीजेपी, प् अधियत्मानिकिया, तिप्रासा का एटीम है, और अगर हमको अपना पॉइंट, अपना लोगों को, अगर आज गर्मेंट और इंडिया हमें कुछ देता है, तो यह मेरे लिए नहीं होगा, हम सब के लिए होगा, हाँ, बहुत लोगों को खराब भी लग रहा होगा, क्योंक मैं तिप्रासा के संग बैठ रहा हूँ, और अगर तिप्रासा के लिए, कुछ मिलने के लिए मुझे कोई दस गाली भी दे, मैं सुनूंगा, मैं सुनूंगा जब तक हमारे तिप्रासा को, उनका constitutional solution fully नहीं मिलता, और उसके बाद, मुझे जो करना है, मैं करूंगा, आप लोगों को लगता हुगा, एक आदमी ने मुझे फोन किया और कहा कि, भुबागरा, बीजेपी ने आईपी एफटी को धोका दिया, आपको भी धोका देगा, आईपी एफटी मेरा role model नहीं है, मेरा role model अगर होगा तो शामा चरन त्रिपरा होगा, या नागेंदर जमत होगा, आप जानते हो, बहुत लोग जो यूथ है, आपको मालूम नहीं है, जब शामा चरन त्रिपरा और नागेंदर जमतिया, ध्राव कुमार रियांग ने EDC के लिए फाइट किया, और जब बात चला, तो इंदरा गांधी ने कहा कि आप हमें सपोर्ट करो, उन्होंने स लेकिन EDC मिला, 1988 में जब विजयर अंखौल ने राजीव गांधी के संग भात किया है, टी इनवी अकॉर्ड के लिए, तो उस समय CPM के गनमुक्ति परिशत के लोगों ने का अरे विजयर अंखौल ने तिपरासा को बेज दिया, अब ये तो राजीव गांधी को बेज चु 17 से 20 सीट जो हमें मिला है, वो विजयर अंखौल ने दिया, क्या विजयर अंखौल के पास महल है, आज नहीं, लेकिन उसने हमें 3 सीट दिया, आज जब मैं बात कर रहा हूँ, मैं कोंग्रिस से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं BGP से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं Government of India से बात कर मैंने जो लोग बोलते थे कि प्रद्यों तो उग्रुपंती है, कॉमिनल है, आज तीप्रासा को उग्रुपंती बोलते थे आप लोग, आज बिना एक गोली चलाए, बिना एक आदमी का खून बहे, हमने गर्वर्मेंट अफ इंडिया को अपने टेबल में लाकर एक्सेप्ट कराया, कि एतिहास में गलती हुआ है, और एक अगरीमेंट कागस में साइन करके, हम ने किया, हम IPFT नहीं है, IPFT का अगरीमेंट में JP नड़ा का साइन था, वो BJP का प्रेजडेंट है, हमारे अगरीमेंट में Home Secretary, Chief Secretary, जो officials हैं, उनके साथ हुआ है, IPFT ने और एक गलती किया, ज उनका टॉप टू लीडर्स, NC देब बर्मा, President, मेवार कुमार जमत्या, General Secretary, दोनों मंत्री बन गये, जिस दिन पार्टी का टॉप टू लीडर्स ही मंत्री बन जाते हैं, तो एक मेसेज जाता है, कि मंत्री पार्टी से बड़ा है, तिप्रा मौथा में मुझ से बड़ा है, मैंने कभी कहा था, अगर घी सीधे उंगली से नहीं निकले, तो टेड़ा उंगली करके भी निकालना पड़ता, लेकिन घी निकालना ही पड़ेगा, आज मैं वो कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ, और मैं धरता नहीं हूँ, अगर मैं धरता, तो चुप बेढ़ता, मैं Facebook लाइव में आकर आपको बता रहा हूँ, मैंने क्या किया है, और लोगसवा के बारे भी मैं आपको बता देता हूँ, मैं क्या करने वाला हूँ, लोगसवा में मैं अपना लोग को भेजूँगा, ना कि वो लोग जिसने हमारे जन जाती का मजा को राया, जिसने हमारा मूव पर प्रेशर आएगा और अगर MP अपना नहीं हुआ MP हमारे हाथ में नहीं रहा पार्टी कोई भी हो सिंबल कोई भी हो अगर अपना बारे अपने Constitutional Right के बारे वह MP ने बात नहीं किया तो नुकसान Community का हुआ है मैं लंबा खेल रहा हूं आपके लिए कर रहा हूं और हाँ CPM बोल रहा है कि आप यह है वो है आपने क्या क्या पच्चिस साल तक हमारे साथ पावर में थे क्यों नहीं किया जब आपके पास पावर था आपको किस ने रोका था UPA था मैं था कॉंग्रिस में IMPT बिजयर अंखौल जगदीश दे बर्मा रबिंद दे बर्मा लेट रबिंद दे बर्मा कितने बार दिली गए कितने बार शंबू सिंग से मिला है कहा कि 125th amendment पास कीजिए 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 नहीं किया आपने आपने सच्चिन तंदुलगर को भारत रतने दे दिया लेकिन हमारे नौर्टीस के काउंसिल्स को आपने 125th amendment नहीं दिया क्योंकि आपका प्रियोर्टी कुछ और था आज आप बोल रहें कि हम करेंगे आज आप पावर में नहीं है और मैं जानता हूं कि आप पावर में नह चित नहीं रख सकता हूं लेकिन हां मैं आज भी राहूल गांदी के खिलाफ प्रियांका गांदी के खिलाफ सुनिय जी के खिलाफ कुछ नहीं कहूंगा क्योंकि मैं ऐसा इंसान नहीं हूं क्योंकि मैं आज भी इज़त करता हूं लेकिन मैं ये भी समझता हूं कि हमारे लो वो कुछ देने के लिए मैं अपने मंत्री को भी बोलना चाहता हूँ ब्रिश्यकीतू और अनिमेश को मैंने बोल भी दिया है प्रैविटली लेकिन आपके थुरू भी बोलना चाहता हूँ आपका काम हमारा आवास को कैबिनेट में रखने के लिए अगर मादबारी जैसा कुछ हुआ तो मैं आपको बोलूँगा कि आपको हटना होगा और आपको हटना होगा क्यूंकि आपको ये पुजिशन पब्लिक ने दिया है और जिस दिन आप पब्लिक के बारे कम बोलोगे उस दिन आपका टाइम खतम हो जाएगा मैं प्रद्योत बिक्रम मने किया भूग घरताल में गया पास दिन ते कुछ नहीं खाया आप के लिए रोया आप के लिए फाइट किया आज मैं वही प्रद्योत बिक्रम माने किया आपको बोलना चाहता हूँ लोग सभा के बाद छे महने का टाइम लाइन है 100% मिलेगा मैं जानता नहीं हूँ लेकिन अगर 70% भी मिला जिसे होम मिनिस्टर ने कहा है गलती हुई है पास्ट में गलती हुई है आने वाले दिन में देखकर हमें आगे का रास्ता निकालना पड़ेगा होम मिनिस्टर ने कहा है होम मिनिस्टर ने और एक चीज कहा हम एक कदम नहीं हम दो कदम आगे बढ़ेंगे अगर देश का होम मिनिस्टर ये प्रॉमिस करता है मुझे नहीं तीवी के सामने सब तीपरासा को प्रॉमिस करता है तो हमें भी विश्वास करना चाहिए चांस देन उतरप्रदेश में जीत रहा है कौन बंगाल में जीत रहा है कौन टमिलनाट में जीत रहा है कौन करनाटिका में जीत रहा है उसमें मुझे नहीं पड़ना है किसी ने चिंता किया जब हमारा क्या हो रहा था किसी ने चिंता किया जब हम लोग के लोग मर रहे थे किसी ने चिंता किया जब हमारे उपर किसी और का भाषाद लगाया जा रहा था किसी ने चिंता किया जब हमारा मा गरीब मा किलोमीटर चलता था पानी के लिए किसी ने चिंता किया जब हमारे बुरू को कंचनपूर में भिकारी जिसा रखा गया था किसी ने आवाज उठाया नहीं तो मैं भी आज आवाज उनके लिए नहीं उठाऊंगा और जब तक, जब तक, और हाँ, यहां में दो-तीन लोग है, वेर इस यो तिप्रा लैंड, वेर इस यो तिप्रा लैंड, कहां अग्रीमेंट में दिखा हैं, कि नहीं मिलेगा, सर, मजाक मत उड़ाई है हमारा, आपने मजाक उड़ाया, कि छोटा पाटी है, आपने मजाक उड़ाया, मिश्रा नहीं आएगा, आपने मजाक उड़ाया, भूख करो, भूख से मरो, कुछ नहीं मिलेगा, मिला ना, आज भी आप मजाक उड़ाते हो, जादा मजाक मत उड़ा पांडव ने पांच गाओं वांगा था पांच गाओं अगर दुरियोधन दे देता तो महाभारत नहीं होता और दुरियोधन को मलना नहीं पड़ता दिल बढ़ा करो हमारे तीप्रासा ने बहुत साक्रिफाइस किया है आज समय आया है कि हम सब भाई-भाई बनकर रास्ता द भाई-भाई बनकर लड़ना है भाई-भाई के साथ लड़ना है आज अगर तुरुपरा के महराजा बाउंडरी नहीं खोलते 46-47 में तो जो लोग आज जैश्री राम बोल रहे हैं अल्ला हो अकबर बोलते हैं समझ कि जाईए कि हमने भी अपना जमीन खोला कॉंट्रिब्यूट किया हमारे बारे भी थोड़ा सा सोचिए हम किसी के खिलाफ नहीं है हम अपने लोग के उठानी के लिए है यह मेरा मेसेज है बहुत लोग जो उल्टा सीदा बोलेंगे उनको बोलना है पोलने दीजिए आ आपका नफरत को मैं प्यार में कनवर्ट करूँगा और हाँ आज जो मेरा दोस्त है पहले मेरा जो दोस्त था वो दोस्ती रहेगा आज भी मैं क्योंकि मैं यहां में आया हूं तो मैं अपने पुराने दोस्तों का राहूल गांदी हो प्रियांका जी हो यह सोने जी उनके ख वाली देकर उठना नहीं है, मेरा लड़ाई अपने लोगों को उठा कर, अपने next generation को कुछ दे कर, हम अपना लड़ाई को जीच सकते हैं, और अब टाइम आया है कि हमें ये fight, यहां से भी और यहां से भी लड़ना है, और वो मैं करूगा, अगर आपको कुछ बुरा लगा, तो मैं माफी मंगना चाहता हूं, I love you and I am sorry if I have hurt you, but I am only fighting so that we can get a better tomorrow, this tomorrow is for you, once again, बलाई बलाई नहांभाई, and happy Women's Day to all my Bhumas, sisters, mothers, I love you, God bless you, God bless Deep Rasa.